हेलो दोस्तों, welcome करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों, जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम कैनाल OUTLETS या फिर मॉड्यूल्स जिनको हम कहते हैं उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि कैनाल OUTLETS क्या होते हैं और कैनाल OUTLETS कितने टाइप के होते हैं और कैनाल OUTLETS जो होते हैं वो हम कहाँ पर लगाते हैं और क्या फंक्शन होता है कैनाल कैनाल OUTLETS लगाने का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने कुछ आपको सिखाने के लिए कुछ दिखाया हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर अगर हमारे पास देखेंगे, यहाँ पर हमारे पास एक रिवर आ रही है, यहाँ से ये रिवर का फ्लो हो रहा है यहाँ से, तो हम यहाँ पर कुछ कैनाल हेडवर्क्स बनाते हैं, तो उसकी वजह से हम जो है इसको डाइवर्ट करते हैं। जब हमने रिवर से डाइवर्ट किया कैनाल में पानी, तो इस कैनाल को हम क्या कहते हैं, मैन कैनाल कहते हैं। तो मैन कैनाल के जो फर्दर ब्रांचेस होते हैं आगे, एक ब्रांच यहाँ से जाएगी, एक ब्रांच यहाँ से जाएगी, उसे हम ब्रांच कैनाल कहते हैं। उसके बाद ब्रांच कैनाल के भी आगे जो पार्ट्स आ जाते हैं उसको मैन डिस्ट, मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी कहते हैं। फिर आ जाते हैं हमारे पास, इसके बाद जो फिर आगे शाखें निकलती है उसको माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी कहते हैं। तो माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी से हम सीधा फील्ड में या फिर जिसे हम वाटर कोर्स कहते हैं उसमें पानी लगाते हैं। मतलब कि माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी से सीधा हम वाटर कोर्स मतलब कि फील्ड में पानी लगाते हैं। तो माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी से वाटर कोर्स में जो पानी जाएगा उसके लिए कुछ यहाँ पर हम अपॉर्चुनेंस लगाते हैं, मतलब कि कुछ पार्ट लगाते हैं, पाइप जैसी लगाते हैं या कुछ डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रक्चर्स लगाते हैं जिससे हमारा डिस्चार्ज यहाँ से कंट्रोल होता है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम आउटलेट कहते हैं। आउटलेट क्या होता है, माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी से वाटर कोर्स में जब पानी जाएगा तो उसके लिए जो हम यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट लगाएंगे जो कि डिस्चार्ज को कंट्रोल करेगा उसी को हम आउटलेट कहते हैं। तो यह चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए कि फील्ड में जो है, फील्ड में पानी जाने के लिए हमारे पास एक आउटलेट प्रोवाइड किया जाता है माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी और वाटर कोर्स के बीच में। <clears throat> तो यहाँ पर ये जो आउटलेट आपको याद रखना है कि आउटलेट से आगे जो है ये इसका एरिया जो है, ये कंट्रोल जो होता है ये फील्ड वाले का कंट्रोल होता है। तो यहाँ से आगे जो है फील्ड वाले का कंट्रोल होता है, तो उसे ये जो वाटर कोर्स है या फील्ड में जो है इसको खुद से कंट्रोल करना होता है। तो यहाँ पर आउटलेट तक जो है वो गवर्नमेंट का काम होता है, तो वो इसको गवर्नमेंट देखती है, मतलब कि जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट्स होंगे, इरिगेशन डिपार्टमेंट होगा या कुछ डिपार्टमेंट होगा, तो यहाँ तक कंट्रोल जो है गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है आउटलेट तक, और आउटलेट से आगे जो है वो जिसकी ज़मीन है उसका कंट्रोल रहता है इस पे। तो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास कि आउटलेट होता क्या है, डेफिनेशन के हिसाब से देखेंगे। A canal outlet is a small structure built at the head of the water course so that the so that so as to connect it with the minor और मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी चैनल। मतलब कि हम वाटर कोर्स वाटर कोर्स पे जो है कैनाल आउटलेट लगाते हैं ताकि हम इस वाटर कोर्स को कनेक्ट कर सकें मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी के साथ। At a junction of the water course and distributary an outlet is provided. तो आउटलेट हम कहाँ पर प्रोवाइड करते हैं? वाटर कोर्स और मेजर माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी के बीच में हम जो है क्या प्रोवाइड करते हैं? तो आउटलेट प्रोवाइड करते हैं। तो इसे हम आउटलेट कहते हैं कि माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी और वाटर कोर्स को जो ज्वाइन करेगा उसी को हम क्या कहते हैं? आउटलेट कहते हैं। Discharge through the outlet is usually less than 0.85 metre cube per second. तो ये आप पॉइंट याद रख लेना कि डिस्चार्ज जो है वो 0.85 मीटर क्यूब पर सेकंड से कम ही होता है। It is also called as sluice और मॉड्यूल। तो इसको हम इसी आउटलेट को मॉड्यूल भी कहा जाता है या फिर स्लूइस भी हम कहते हैं। तो ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए कि आउटलेट क्या होता है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि टाइप्स ऑफ OUTLETS के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो टाइप्स ऑफ OUTLETS क्या होते हैं हमारे पास? एक होता है हमारे पास नॉन मॉड्यूलर आउटलेट, दूसरा होता है सेमी मॉड्यूलर आउटलेट और तीसरा होता है हमारे पास रिजिड मॉड्यूल या फिर जिसे हम मॉड्यूलर आउटलेट कहते हैं। तो पहले ही हम देखते हैं नॉन मॉड्यूलर आउटलेट के बारे में। तो नॉन मॉड्यूलर आउटलेट क्या होता है? Non modular outlets are those outlets whose discharge depends upon the difference of the water levels between distributary and water course. तो यहाँ पर जो है डिपेंड करता है कि वाटर कोर्स और डिस्ट्रीब्यूटरी में हमारे पास जो है हेड डिफरेंस क्या है, उस पर डिपेंड करता है हमारा कि डिस्चार्ज कितना आएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि कैसे जो है ये वेरी करेगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं, ये अगर हमारे पास माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी है तो यहाँ पर हमारे पास ये जो आउटलेट प्रोवाइड किया हुआ है, ये हमने फॉर एग्जांपल आउटलेट प्रोवाइड किया है, तो ये हमारे पास जो है वाटर कोर्स है, मतलब कि फील्ड है, वाटर कोर्स है ये, और ये हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटरी है। तो यहाँ पर ये जो इसका हेड होगा, ये होगा हेड इसका, और यहाँ पर जो है फॉर एग्जांपल यहाँ तक वो वाटर है, तो ये होगा इसका हेड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डिस्चार्ज जो है इस आउटलेट का, अगर ये हमारे पास नॉन मॉड्यूलर आउटलेट है तो इसका डिस्चार्ज इसके हेड पे भी डिपेंड करेगा और इसके हेड पे भी डिपेंड करेगा। तो डिफरेंस ऑफ हेड पे पे डिपेंड करेगा इस कैनाल में से कितना पानी जाएगा। तो इसका डिस्चार्ज जो है नॉन मॉड्यूलर आउटलेट का डिस्चार्ज ये किस पे डिपेंड करता है, एक तो डिस्ट्रीब्यूटरी के हेड पे भी डिपेंड करता है और हमारे पास वाटर कोर्स के हेड पे भी डिपेंड करता है। I hope कि आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। तो दोनों के हेड पे अगर डिफरेंस डिफरेंस ऑफ हेड पे डिपेंड करेगा तो उसे हम नॉन मॉड्यूलर आउटलेट कहते हैं। Discharge varies with the variation of the water levels on the distributary. तो जितना हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटरी में वाटर लेवल जो है जितना वेरिएशन होगी उसमें, तो उसी पे हमारा डिस्चार्ज डिपेंड करता है। मतलब कि हेड जो है वो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटरी में जो हेड है और वाटर कोर्स में है जो हेड है, इन दोनों पे डिपेंड करता है नॉन मॉड्यूलर OUTLETS के केस में। It is suitable for the low head conditions, तो लो हेड कंडीशंस के लिए ये वाले मॉड्यूल्स हम ज़्यादा लगाते हैं। एग्जाम्पल क्या है इसमें, ये एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बार पूछे जाते हैं कि सबमर्ज्ड पाइप OUTLETS और ओपन स्लूइस OUTLETS जो होते हैं ये नॉन मॉड्यूलर OUTLETS होते हैं। Submerged pipe outlet and open sluice outlet, तो ये दो टाइप्स ऑफ आउटलेट जो है इसे हम ये नॉन मॉड्यूलर OUTLETS होते हैं। तो equitable distribution of water is difficult, तो यहाँ पर हमारे पास इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर नहीं होता है क्योंकि जो है वाटर के वाटर का हेड कहीं पर डिफरेंट होगा और कहीं पर डिफरेंट होगा, मतलब कि किसी, क्योंकि ये हेड पे डिपेंड करता है तो हेड की वजह से जो है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर नहीं होता है। मतलब कि अगर यहाँ पर एक एक फार्मर है जिसका आउटलेट यहाँ पर लगा हुआ है, दूसरा फार्मर यहाँ पर है उसका आउटलेट यहाँ पर लगा हुआ है, तो यहाँ पर हेड कुछ डिफरेंट होगा और यहाँ पर हेड कुछ डिफरेंट होगा, तो इसीलिए इसका डिस्चार्ज कुछ, इसके लिए डिस्चार्ज कुछ अलग मिलेगा और इस वाले फार्मर के लिए डिस्चार्ज कुछ अलग मिलेगा। तो यहाँ पर जो है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर नहीं होता है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास एंड नो कंट्रोल, यहाँ पर कंट्रोल भी नहीं कर सकते हैं हम, वाटर को कंट्रोल भी नहीं कर सकते हैं। कंट्रोल कंट्रोल्ड बाय शटर्स, तो अगर हम एडिशनल शटर्स लगाते हैं उससे हम थोड़ा कंट्रोल कर सकते हैं कि कहीं पर अगर डिस्चार्ज ज़्यादा हो रहा है तो उसको कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन जब हम शटर्स लगाएंगे, अगर हम जनरली आउटलेट ही लगाएंगे तो उस आउटलेट से खुद ही जो है कंट्रोल नहीं हो सकता। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास सेमी मॉड्यूलर OUTLETS क्या होते हैं। तो सेमी मॉड्यूलर OUTLETS जिसे हम फ्लेक्सिबल OUTLETS भी कहते हैं, In semi-modular outlets, the discharge depends only on the water level in the distributary and is unaffected by the water level in the water course. तो अब अगर हमारे पास ऐसा कोई मॉड्यूलर आउटलेट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे पास एक डिस्ट्रीब्यूटरी कैनाल है, तो यहाँ पर हमने आउटलेट लगाया हुआ है और यहाँ पर इसके इसका फ्लो हो रहा है, यहाँ से यहाँ तक हमारा आउटलेट है और यहाँ पर जो है कुछ फ्लो हो रहा है। तो अगर ये सिर्फ और सिर्फ जो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटरी है, सिर्फ और सिर्फ जो डिस्ट्रीब्यूटरी है हमारे पास उसी के हेड पे डिपेंड करता है, तो इस चीज को हम क्या कहते हैं, तो इसको हम कहते हैं सेमी मॉड्यूलर आउटलेट। तो सेमी मॉड्यूलर आउटलेट हमारे पास क्या होता है, अगर हमारे पास जो है इसका इसमें से कितना डिस्चार्ज जाएगा वो अगर सिर्फ और सिर्फ डिस्ट्रीब्यूटरी के हेड पे ही डिपेंड करेगा तो उसे हम सेमी मॉड्यूलर OUTLETS कहते हैं। Semi modular outlet discharge depends upon the level in the distributary, सिर्फ और सिर्फ डिस्ट्रीब्यूटरी पे ही डिपेंड कर, करेगा, but is unaffected by the water level in the water course. Water course पे कितना भी वाटर लेवल हो तो उस पर डिपेंड नहीं करता है, उसी को हम सेमी मॉड्यूलर आउटलेट कहते हैं या फिर फ्लेक्सिबल आउटलेट कहते हैं। तो I hope की चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। Suitable for achieving the equitable distribution of water at all the All outlets of the distributary. तो यहाँ पर जो है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर हो सकता है, क्योंकि हेड जो है उसको हम कांस्टेंट रखेंगे तो उसकी वजह से हमारे पास जो है डिस्चार्ज हर एक एग्रीकल्चर फील्ड जिसका होगा वहाँ पर कांस्टेंट डिस्चार्ज मिलेगा। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, एक तो होता है इसमें सेमी मॉड्यूलर OUTLETS में हमारे पास पाइप आउटलेट होते हैं। नॉन मॉड्यूलर में क्या था, सबमर्ज्ड पाइप आउटलेट, लेकिन यहाँ पर जो है जनरल पाइप आउटलेट होता है या ओपन फ्लूम आउटलेट होता है हमारे पास, या वेंचुरी फ्लूम OUTLETS होते हैं हमारे पास, जिन्हें हम सेमी मॉड्यूलर OUTLETS के में पढ़ते हैं। तो ये होते हैं हमारे पास फ्लेक्सिबल आउटलेट। तो अभी तक हमने क्या देखा, नॉन मॉड्यूलर आउटलेट जिसका डिपेंड करेगा वाटर कोर्स में भी में कितनी वाटर लेवल है और हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटरी में कितनी वाटर लेवल है, अगर इन दोनों पे डिपेंड करता है तो उसे हम नॉन मॉड्यूलर आउटलेट कहते हैं। और अगर सिर्फ और सिर्फ डिस्ट्रीब्यूटरी पे डिपेंड करता है, डिस्ट्रीब्यूटरी में कितना हेड है उसी पे डिपेंड करता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, सेमी मॉड्यूलर आउटलेट कहते हैं। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास नेक्स्ट, नेक्स्ट है मॉड्यूलर आउटलेट या फिर जिसे हम रिजिड आउटलेट भी, रिजिड मॉड्यूल भी कहते हैं। तो रिजिड मॉड्यूल क्या होता है, rigid modules are those through which discharge is constant and fixed within limits irrespective of the fluctuations of the water level of distributary and water course. तो यहाँ पर जो है डिस्चार्ज फिक्स्ड होता है, चाहे आप कितना भी हेड जो है इंक्रीज करो वाटर लेवल में, डिस्ट्रीब्यूटरी में या फिर वाटर कोर्स में, वाटर कोर्स और डिस्ट्रीब्यूटरी में कितना भी हेड हो, लेकिन यहाँ पर जो है डिस्चार्ज हमें कांस्टेंट मिलेगा, तो इसी को हम मॉड्यूलर आउटलेट कहते हैं। तो मॉड्यूलर आउटलेट क्या होता है, जहां पर डिस्चार्ज जो है वो कांस्टेंट रहेगा, चाहे कितना भी डिस्चार्ज की वेरिएशन हो रही हो, चाहे फिर वाटर कोर्स में डिस्चार्ज की वेरिएशन, हेड की वेरिएशन हो रही हो या फिर डिस्ट्रीब्यूटरी में हेड की वेरिएशन हो रही हो, तो ये इस पे डिपेंड नहीं करता है, इसमें कांस्टेंट हमारे पास डिस्चार्ज होता है। तो यहाँ पर हमारे पास दो मॉड्यूल जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गिब्स मॉड्यूल एक है खन्नाज मॉड्यूल। तो ये दो मॉड्यूल जो होते हैं हमारे पास, ये होते हैं हमारे पास मॉड्यूलर OUTLETS या फिर रिजिड मॉड्यूल्स। रिजिड मॉड्यूल क्या हुआ, जहां पर डिस्चार्ज हमें कांस्टेंट होता है, चाहे हमें वाटर लेवल में कितनी भी जो है फ्लक्चुएशंस आ जाए। तो दोस्तों ये थी वीडियो जिसमें हमने मॉड्यूलर OUTLETS के बारे में डिस्कस किया, नॉन मॉड्यूलर OUTLETS और सेमी मॉड्यूलर OUTLETS के बारे में डिस्कस किया। इसके बाद हमारे पास कुछ टर्म्स आ जाती है, फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है, सेंसिटिविटी आ जाती है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वो भी देख लेना, वो भी इंपॉर्टेंट है, वो इसी रिलेटेड है, OUTLETS के रिलेटेड ही है, तो वो वीडियो आप चेक कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you दोस्तों, thank you for watching the video.